बच्चों में जो डायबिटीज़ के ज़्यादा मामले दिखते हैं वो होती है टाइप 1 डायबिटीज़। इसको अस्सी परसेंट के करीब जो मरीज़ होते हैं या वो टाइप 1 डायबिटीज़ के होते हैं। टाइप 1 डायबिटीज़ को हम इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ भी बोला करते हैं या फिर जुवेनाइल ऑनसेट डायबिटीज़ भी बोला करते हैं। तो इस डायबिटीज़ में क्या होता है कि आप बच्चे की बॉडी में इंसुलिन बनना कम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। दूसरी जो कॉमनली आजकल डायबिटीज़ दिख रही है बच्चों में वो है टाइप 2 डायबिटीज़, जो पहले इतनी नहीं दिखती थी। वो इसलिए दिख रही है क्योंकि अब बच्चों में ओबेसिटी बहुत बढ़ रही है, अनहेल्दी लाइफस्टाइल बहुत बढ़ रहा है। तो ये दो टाइप की डायबिटीज़ मेनली बच्चों में देखी जा रही है। टाइप 1 की बात करें ये क्यों होती है, तो टाइप 1 डायबिटीज़ के अंदर मेन जो फिनोमेना है वो है ऑटो इम्यूनिटी। आपका इम्यून सिस्टम जो होता है इन्फेक्शंस को फाइट करने के लिए बना है, आपकी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए। ऑटो इम्यूनिटी में क्या होता है, यही आपकी बॉडी के अगेंस्ट फाइट करने लग जाता है। तो टाइप 1 डायबिटीज़ के बच्चों में उनका इम्यून सिस्टम, उनके पैंक्रियास जो कि एक ऑर्गन होता है आपके स्टमक के पीछे, आपके बेली के अंदर, वो इंसुलिन बनाता है, उस उसको अटैक करता है इम्यून सिस्टम, जिसकी वजह से इंसुलिन बनना कम हो जाता है। इसमें जेनेटिक्स का कुछ रोल होता है, एनवायरमेंटल फैक्टर्स का रोल होता है, जैसे कि देखा गया है कि कुछ वायरल इन्फेक्शंस जो होते हैं वो बच्चों को प्रोन बना देते हैं। जेनेटिक जिनको प्रीडिस्पोजिशन होता है उसके साथ वायरल इन्फेक्शन उनको प्रोन बना देते हैं टाइप 1 डायबिटीज़ के, या फिर विटामिन डी डेफिशिएंसी या डाइट में देखा जाए तो काउज मिल्क बहुत अर्ली अगर आप इंट्रोड्यूस कर देंगे बच्चे की डाइट में तो तब भी खतरा रहता है। टाइप 2 डायबिटीज़ अगर देखें हम क्यों हो रही है, तो अब देखिए कि बच्चों में स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, पैकेज फूड का एक्सेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, बच्चों को पेरेंट्स are very busy, उनके पास वक्त नहीं है, और दूसरा अब अवेलेबिलिटी वाला भी फैक्टर है कि आप आराम से 5 मिनट में 10 मिनट में कुछ भी अनहेल्दी सा मंगा के बच्चे को दे सकते हैं और बच्चा भी उसे खा लेता है। पेरेंट्स के लिए मेन कंसर्न होती है कि बच्चा खाए, बच्चे का वेट बढ़े। अब बच्चे का हेल्दी वेट बढ़ रहा है या नहीं, इस पे भी गौर करना ज़रूरी है। बहुत देर तक बच्चे को मोबाइल हाथ में दे दिया जाता है या फिर आईपैड या फिर कंप्यूटर स्क्रीन्स पे भी बच्चे, आजकल तो लैपटॉप भी दे दिया जाता है कि वो अपने शोज देखते रहें, टीवी स्क्रीन के सामने बैठे रहते हैं। तो ये जो ये जो सब फैक्टर्स हैं, और आजकल अ, उसके अलावा देख रहे हैं छोटे छोटे बच्चों में जब मामले आ रहे हैं स्ट्रेस के भी आ रहे हैं, पढ़ाई का बोझ बढ़ गया है, बहुत अनहेल्दी सा एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट हो रहा है, इन सब की वजह से अब बच्चों में भी डायबिटीज़ के मामले, टाइप 2 डायबिटीज़ के भी मामले ज़्यादा देखने को हमें मिलते हैं। बच्चों में डायबिटीज़ के जो सिम्टम्स होते हैं काफ़ी काफ़ी बड़ों की काफ़ी हद तक बड़ों की तरह ही दिखते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि सिम्टम्स बहुत सटल से होते हैं, अननोटिस से चले जाते हैं और एकदम से बच्चा कॉम्प्लिकेशंस के साथ प्रेजेंट कर देता है। तो सिम्टम्स की बात करें तो जैसे कि बड़ों की डायबिटीज़ में भी बात करी जाती है, बहुत ज़्यादा भूख लगना, बहुत ज़्यादा प्यास लगना, बहुत ज़्यादा यूरिन फ्रीक्वेंसी हो जाना। तो इसमें अगर बच्चा यूरिन फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है, कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है, तो देखा जाता है कि कई बच्चे जो टॉयलेट ट्रेंड होते हैं वो भी बेड वेटिंग शुरू कर देते हैं। तो पेरेंट्स कहते हैं पहले टॉयलेट ट्रेंड थे, अब एकदम से बेड वेटिंग शुरू कर दी, इन्हें हो क्या गया है। तो डांटे ना बच्चे को, आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, कहीं बच्चे को डायबिटीज़ तो नहीं है। उसके अलावा देखा जाता है बार बार बच्चे को फोड़े फुंसियाँ हो रहे हैं या फिर बहुत सारे इन्फेक्शंस हो रहे हैं। ब- बच्चा, माँ बाप कहते हैं इसकी इम्यूनिटी कम हो गई है, बहुत जल्दी इन्फेक्शंस हो जाते हैं। इसके अलावा कई बार बच्चे को मूड चेंजेस बहुत होने लगते हैं, चिड़चिड़ापन हो जाता है, पढ़ाई में दिल नहीं लगता, फोकस नहीं कर पाता है, विजन चेंजेस हो जाते हैं। ये सब चेंजेस, ये सब टाइप के सिम्टम्स हमें अ, बच्चों में भी डायबिटीज़ में दिख जाते हैं। और टाइप 1 डायबिटीज़ में ये होता है कि कई बार ये सिम्टम्स बिल्कुल अ, जल्दी सटल से होते हैं और जल्दी से वो प्रोग्रेस कर जाती है बहुत कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म में, जिसको डायबिटिक डायबिटिक कीटो एसिडोसिस भी कहा जाता है। उसमें क्या होगा, एकदम से बच्चा अ, के अ, पेट में दर्द होगा, उल्टियाँ होंगी और कई कई बार बच्चे बेहोश भी हो जाते हैं, डिजीनेस ये सब प्रॉब्लम होती है, इसके साथ प्रेजेंट करते हैं। बच्चों में डायबिटीज़ के मैनेजमेंट की अ, जहाँ बात आती है तो दवाइयाँ हमारे पास वही अवेलेबल हैं जैसे बड़ों में अवेलेबल हैं। टाइप 1 डायबिटीज़ है, इंसुलिन दिया जाता है। टाइप 2 डायबिटीज़ में मेडिकेशंस होती हैं, ओरल मेडिकेशंस होती हैं, कुछ में इंसुलिन को भी देना पड़ जाता है। पर अ, ये है कि जो बच्चे हैं वो मिनी अडल्ट्स या छोटे स्मॉल अडल्ट्स तो होते नहीं है। बच्चों के अंदर बहुत सारे डिफरेंट चेंजेस हो रहे होते हैं, वो ग्रोथ फेज में होते हैं, उनको प्यूबर्टी आती है, उनके बच्चों के स्पेसिफिक इन्फेक्शंस भी बहुत सारे होते हैं जो कि ब्लड शुगर मैनेजमेंट को चैलेंज कर सकते हैं। Diabetes in childhood एक ऐसा टॉपिक है जहाँ पे एक टीम वर्क की तरह हमें काम करना पड़ता है। जो भी पेरेंट है, जो भी केयर गिवर है, वो डॉक्टर के साथ एक टीम वर्क की तरह काम करते हैं ताकि बच्चे का डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस पर आप रेगुलेट कर सकें उसकी ब्लड शुगर ऑप्टिमली बिना कॉम्प्रोमाइज किए उसकी ग्रोथ। लाइफस्टाइल चेंजेस भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, चाहे वो टाइप 1 डायबिटीज़ हो चाहे वो टाइप 2 डायबिटीज़ हो। हेल्दी फूड्स लेना, कार्बोहाइड्रेट्स जो है उनको लिमिट करना, अनहेल्दी कार्बोहाइड्रेट्स को, और जो भी प्रोटीन और फैट्स को एक जितनी हेल्दी क्वांटिटीज़ में कंज्यूम करना। उसके अलावा एक्टिव रहना, फिजिकली एक्टिव रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपकी बॉडी में इंसुलिन की सेंसिटिविटी भी बढ़ाता है फिजिकली एक्टिव रहना, और गुड कोलेस्ट्रॉल को इंक्रीज कराता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम कराता है, और उसके अलावा एक sense of well well being promote करता है, कॉन्फिडेंस को प्रमोट करता है। तो डाइट, एक्सरसाइज और दवाएं, ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं डायबिटीज़ के मैनेजमेंट में।
बच्चों में साइकोसोशल फैक्टर्स भी काफ़ी डिफरेंट है। रोज़ बच्चा स्कूल जा रहा है या फिर दोस्त हैं, कजन्स हैं, उनकी बर्थडे पार्टीज हैं, और जो हम कहते हैं एक रिवॉर्ड, सेंस ऑफ रिवॉर्ड जिस खाने से आता है, मीठे से ही समझते हैं, केक से या प्रोसेस्ड जो भी डीप फ्राइड चीज़ें हैं। तो उसमें देखिए, हर बच्चे के लिए सेम चीज़ हमें हम बोल नहीं सकते। आपके बच्चे का कितना अ, क्या एज है, उस उस एज अप्रोप्रिएट वे में आप उसको समझाएँ बच्चे को कि क्या अच्छी चीज़ें हैं। और बच्चे जो हैं वो सुन के कम फॉलो करते हैं, देख के ज़्यादा फॉलो करते हैं। तो इतनी बात भी ध्यान रखें कि जो डाइट आपके डायबिटीज़ वाले बच्चे के लिए अच्छी है वो आपके बाकी बच्चों के लिए भी अच्छी है, आपके घर के बाकी, आपके खुद के लिए, घर के बाकी लोगों के लिए भी अच्छी है। कोशिश करें इम्बाइब करें एक हेल्दी लाइफस्टाइल, क्योंकि आप जैसा करेंगे वैसा ही आपका बच्चा आपको फॉलो करेगा। आपका बच्चा कुछ अच्छा करता है, आप उसको टॉफी या चॉकलेट की जगह आप उसको एक फ्रूट दें खाने को, या फिर अच्छी इंटरेस्टिंग वे में प्रेजेंट करें हेल्दी फूड्स को। इस पे मेहनत तो बहुत लगती है, लेकिन इसके लॉन्ग टर्म बहुत फायदे हैं। अब जो ये होता है कि कभी ज़्यादा खा लिया कभी कम खा लिया, अगर अ, बच्चों में ये बात करी जाए तो डायबिटीज़ का बच्चों में बड़ों में दोनों में ही एक लेगेसी इफेक्ट होता है। अगर आप अ, कल आपका ब्लड शुगर टेस्ट होना है, आपने बहुत अच्छे से डाइट कंट्रोल करके अपनी फास्टिंग और पोस्ट प्रैंडियल ब्लड शुगर को सही कर लिया, लेकिन जो बाकी के दिन थे उसमें हाई थी, तो एक लेगेसी इफेक्ट यानी उसका जो इम्पैक्ट होगा वो लाइफ लॉन्ग कॉम्प्लिकेशंस पे जाता है। तो इसलिए जितना हो सके अ, इस सब पे अ, ना करें कि कभी ज़्यादा कर दिया कभी कम कर दिया, एक हेल्दी, एक कंसिस्टेंट हेल्दी लाइफस्टाइल को फॉलो करें। हाँ, कभी कभी बच्चे को ऑब्वियसली बच्चा एक मोनोटोनस लाइफ जिएगा नहीं, तो उसमें आप खुद ध्यान दें कि भाई हम रेगुलेट कर रहे हैं, हम इसको कुछ ऐसा नहीं कर रहे कि अनहेल्दी है तो वो अनहेल्दी चलता ही जा रहा है। बहुत आज हफ्ते में एक बार हो रहा था, फिर धीरे धीरे हफ्ते में तीन बार, फिर डेली की बात हो गई है। उसके अलावा डा- अ, जैसा कि आप बोल रहे थे कि दवाइयों को कम ज़्यादा करना, तो इंसुलिन अ, जो होता है हो सकता है उसको कम ज़्यादा करना पड़ जाए प्यूबर्टी के टाइम या बच्चे को इन्फेक्शंस होते हैं उसके टाइम। तो ये आप अपने डॉक्टर से सलाह लें कब कैसे आपको इंसुलिन को रेगुलेट करना है। और आजकल तो इंसुलिन इन्फ्यूजन पंप्स भी आ रहे हैं, दो साल से ज़्यादा बच्चों के लिए ये अप्रूव्ड हैं, जो खुद से डोज को रेगुलेट कर देते हैं। और बच्चों की एक और चीज़ है खाने पीने के अलावा, जो उनकी लाइफस्टाइल है वो भी बड़ी अनप्रिडिक्टेबल सी होती है। किसी दिन बहुत फिजिकल एक्टिविटी होती है, बहुत ज़्यादा खेलते हैं। उसमें एक और बात का ध्यान दें कि कहीं उनकी ब्लड शुगर बहुत कम ना हो जाए या हाइपोग्लाइसीमिया ना हो जाए उनको। उसके भी साइंस एंड सिम्टम्स पे आप अ, अ, गौर करें कि अ, कभी बच्चे को एकदम तेज़ी की भूख लगने लग जाती है, चक्कर आने लग जाते हैं, बहुत स्वेटिंग होने लग जाती है, तो उसकी ब्लड शुगर को रेगुलरली मॉनिटर करें और अपने डॉक्टर से सलाह लें कि कभी हाइपोग्लाइसीमिया होता है तो हमें क्या करना चाहिए। वो आपको बताएंगे। आपको फास्ट एक्टिंग शुगर्स होती हैं जैसे कि ग्लूकोज टैबलेट्स या कैंडीज, वो बच्चे को देनी पड़ती है। पर ध्यान दें कि बच्चा कई जैसे बहुत छोटे बच्चों में तो नहीं, लेकिन टीनेजर्स में देखा जाता है कि वो खुद से थोड़ी इंसुलिन की डोज ज़्यादा कर लेते हैं ताकि उनको हाइपोग्लाइसीमिया हो जाए और वो वो खा सकें जो उन्हें पसंद है। इस बात पर भी ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि ऐसा तो कुछ नहीं हो रहा, बच्चे की दवाई को मॉनिटर करें, उसके सिम्टम्स को मॉनिटर करें और जैसी आ, आप लाइफस्टाइल चाहते हैं बच्चा आपका जिए, आप उसी को खुद में भी इम्बाइब करें। इंसुलिन के डिलीवरी मेथड्स हैं वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पेनलेस होते हैं। तो एक तो ये चीज़ है कि बच्चों में आप खुद भी इंजेक्शन फोबिया मत दें कि कहीं आप बच्चे को इस तरीके से ना करें कि मैं हाँ देखो आज तुमने बदमाशी की थी तो देखो अब हम तुम्हें इंजेक्शन लगा रहे हैं, तुमने ये किया था बुरा इस वजह से कर रहे हैं। तो इंजेक्शन को एक पनिशमेंट की तरह बच्चे को मत प्रेजेंट करें। और इंसुलिन पेन्स जो अब आते हैं, इंसुलिन पेन्स में ऑलमोस्ट पेनलेस, जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ, वो ऑलमोस्ट पेनलेस होते हैं। और आप खुद पर भी लगाकर बिना इंसुलिन के आप खुद पर भी लगाकर देख सकते हैं कि उसमें कुछ इतनी कोई तकलीफ नहीं होती है। और बच्चे डरेंगे, बिल्कुल नीडल है, बच्चे डर सकते हैं। तो डॉक्टर के पास जब भी आप जाएं तो आप और एक्सप्लेन करें कि आपके कंसर्न्स हैं। तो कभी कभार ये भी होता है किसी सॉफ्ट टॉय पर वो एक नीडल लेस इंजेक्शन को इंजेक्ट करके बताते हैं या ऑरेंज पील ऑरेंज पिक करके बताते हैं, तो बच्चे को फिर धीरे धीरे समझ आ जाता है कि ये कोई इतनी ज़्यादा डरने की बात है नहीं। इसके अलावा जो कंटिन्यूस ग्लूकोज मॉनिटरिंग और इंसुलिन इन्फ्यूजन पंप्स जो आ रहे हैं, तो इंसुलिन पंप्स जो आ रहे हैं तो इनसे भी ऑलमोस्ट बस इनको जब लगाते हैं तभी तब भी एक मिनिमल सा पेन होता है जो कि थोड़े बड़े बच्चों में यूज़ किया जाता है, और उसके बाद कुछ ऐसी दर्द या तकलीफ वाली बात नहीं होती है। और उसके उसके साथ आपको ये भी सोचना चाहिए कि सिर्फ ये इंसुलिन या इंजेक्टेबल जो मेडिकेशंस होती हैं सिर्फ यही डायबिटीज़ को मैनेज नहीं कर रही हैं, बच्चे का लाइफस्टाइल भी मैनेज कर कर रहा है डायबिटीज़ को काफ़ी हद तक। तो अगर उनके लाइफस्टाइल को इम्प्रूव रखेंगे, सब रखेंगे, तो फिर टाइप 2 डायबिटीज़ में खासकर हो सकता है कि उनकी नीड्स इंसुलिन के लिए भी कम होती चली जाए। डायबिटीज़ रिवर्सल हम ये टर्म यूज़ नहीं करते, हम डायबिटीज़ रेमिशन यूज़ करते हैं आजकल। तो डायबिटीज़ रेमिशन का ये मतलब होता है कि दवाइयाँ, लाइफस्टाइल चेंजेस जो आपने लिए उसके बाद कम से कम 3 महीने तक जो भी ग्लाइसीमिक पैरामीटर्स हैं जैसे कि H B A one C, fasting, post prandial blood sugar, ये नॉर्मल हो जाते हैं बिना किसी दवाइयों के कम से कम 3 महीने तक। तो ये रेमिशन में बिल्कुल जा सकते हैं। कई टाइम तो लोग सालों साल रेमिशन में चले जाते हैं। तो रेमिशन हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आप ये ना समझें, बिल्कुल बेखबर होके ना बैठ जाएं कि अब डायबिटीज़ ख़त्म हो गई है, क्योंकि कोई भी स्ट्रेस आया, जैसे कि कोई इंजरी हुई, कोई सर्जरी हुई, या फिर कोई इन्फेक्शंस हुए, या फिर आगे जाके वो बच, बच्चे बड़े होके जब they will conceive, gestational diabetes के फॉर्म में भी डायबिटीज़ आ सकती है। तो लॉन्ग टर्म तक ज़रूर कंट्रोल कर सकते हैं, लाइफ लॉन्ग भी लोग कंट्रोल कर पाते हैं, बस अपने रिस्क फैक्टर्स को एड्रेस करें। टाइप 2 डायबिटीज़ में खासकर बैठे नहीं रहना है बहुत देर तक, बहुत देर तक बैठे नहीं रहना है, खूब चलना फिरना है। आपके जो भी एक्टिविटीज़ हैं, प्लेग्राउंड में जाएं बच्चे, घर में खेलें कूदें, और उसके अलावा हेल्दी खाने को अपनाएं और अच्छी नींद लें। स्ट्रेस ज़्यादा बच्चे को ना दें, क्योंकि ये स्ट्रेस भी कंपाइल होके उनके पूरे मेटाबॉलिज्म पर एक नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है। जो भी उनके इंटरेस्ट है, let them follow them, let them have a happy childhood so that they grow up as happy teens और हैप्पी एडल्ट बने वो। और स्क्रीन टाइम को लिमिट करें, किसी भी एज में लंबा स्क्रीन टाइम अच्छा नहीं है बच्चों के लिए, तो खासकर ख़राब है उनके मेंटल और फिजिकल पूरे हेल्थ के लिए। तो इन पिलर्स को अगर इंक्लूड करेंगे लाइफ में तो बिल्कुल बच्चों की डायबिटीज़ को आप रेमिशन में ले जा सकते हैं, बिना दवाइयों के भी कंट्रोल कर सकते हैं।